घर बनाने के बाद सबसे बड़ी समस्या होती है सीलन। सीलन अब दीवार पे हो, फ्लोर पे हो या छत पर हो, पर ये बहुत बड़ी समस्या है और इन्हीं सब समस्याओं का सॉल्यूशन बता के cement कंपनी अपने प्रीमियम प्रोडक्ट सेल करती हैं, जैसे कि एसीसी cement का गोल्ड वेदर शील्ड, अल्ट्राटेक का वेदर, जेके सुपर का प्रोटेक्ट, एमपी बिरला का रक्षक और भी cement कंपनी है। आज इस वीडियो का मेन टॉपिक यही है, क्या ये cement सच में ऐसा काम करती हैं जो कंपनी दावा करती है? क्या इन वाटरप्रूफ cement का यूज करना चाहिए? और वीडियो के लास्ट में बताऊंगा नए घर बनवाते में waterproofing कैसे करें और कहां-कहां करनी चाहिए ताकि हमारे नए घर में सीलन से बचा जा सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। सबसे पहले जानते हैं क्या सच में ये cement वाटरप्रूफ होती हैं, तो इसको प्रॉपर वाटरप्रूफ cement नहीं कह सकते हैं। ये होती हैं वाटर रिपेलेंट। इसका मतलब हुआ पानी को रोकना या भगाना। ये इतनी आसानी से पानी एब्जॉर्ब नहीं करती है। अगर मैं आपको सरल और हिंदी भाषा में समझाऊं तो आप इसको कह सकते हो जल विरोधी cement. अब ये एक सैंपल वीडियो देखो आप, ये एक cement कंपनी का वीडियो हो, इसमें आप बहुत अच्छे से समझ जाओगे। अब देखो एक साइड पे पानी डाल रहे हैं और तुरंत पानी एब्जॉर्ब हो रहा है, यानी ये cement पानी पी रहा है। अब ये दूसरी साइड देखो, इसमें पानी डाला जा रहा है पर इसकी बूंदें ऊपर ही हैं, ये पानी एब्जॉर्ब नहीं कर रहा है। ये cement हाइड्रोफोबिक पॉलीमर से बने होते हैं, जिस वजह से ये cement थोड़ा अलग हो जाता है। ये थोड़ा कॉस्टली cement होता है। वैसे तो आप इस cement को पूरे घर में यूज कर सकते हो, पर इस cement की कॉस्ट ज्यादा होती है, इसी वजह से हर किसी का बजट इतना नहीं होता है। अगर आपको ये यूज करना भी है तो आप यूज करो इसे फाउंडेशन से लेके प्लिंथ बीम तक, और यहीं से सबसे ज्यादा सीलन हमारे घर में आती है। ये cement बहुत हद तक सीलन रोकने के लिए हेल्प कर सकती है आपके नए घर के कंस्ट्रक्शन में। जब आप छत की ढलाई कराओ तो आप इसको यूज कर सकते हो। वैसे भी ज्यादातर लोग छत ढलाई में कंक्रीट में waterproofing केमिकल मिलवाते ही हैं, तो क्यों ना इस cement का यूज किया जाए। और घर के बाहरी दीवार में प्लास्टर में भी आप इसको यूज कर सकते हो। आप जानते हैं इसकी कॉस्ट की बात, आखिर ये नॉर्मल cement से कितनी कॉस्टली पड़ती है। नॉर्मल cement आपको 370, 380, 385 में मिल जाएगी, डिपेंड ऑन कंपनी। पर ये प्रीमियम cement आपको 50 से 60 रुपए पर बैग कॉस्टली मिलेगी। आप जानते हैं कौन से ब्रांड की cement यूज करो। देखो कंपनी तो बहुत है मार्केट में और सब कंपनी अच्छी है, पर मैंने आज तक दो ही ब्रांड यूज किए हैं waterproofing cement जिसको हम लोग कहते हैं। एक तो अल्ट्राटेक का वेदर प्लस और अंबुजा का कवच, दोनों ही अच्छे cement हैं। मैं अपने एक्सपीरियंस से कह रहा हूं आपको, जो मैं cement यूज़ कर चुका हूं, जो मैं यूज़ नहीं कर चुका उसका रिव्यू आपको नहीं दूँगा। और होना भी यही चाहिए, अगर आपके साथ आप जो किस जिस चीज़ को यूज़ कर रहे हो, अगर उसका रिजल्ट रेगुलरली अच्छा आ रहा है तो उस पर एक भरोसा बन जाता है और आपको उसे ही यूज़ करना चाहिए। इन दोनों cement का रिजल्ट बहुत अच्छा है और जब एक प्रोडक्ट पे आपका भरोसा हो जाता है तो आपको रेगुलरली उसे ही यूज़ करना चाहिए। दोस्तों, एक बात का ध्यान दें, ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, जो मेरा एक्सपीरियंस है वही मैं आपको साझा कर रहा हूँ। आप जानते हैं घर बनवाते में waterproofing कहाँ कहाँ करनी चाहिए और किस तरह से करनी चाहिए। अब इसको मैंने दो पार्ट में लिया है। पहला पार्ट है स्ट्रक्चर, यानी जब हम घर बनवाते हैं, यानी आरसीसी स्ट्रक्चर में, और दूसरा जब जब घर में पत्थर या टाइल्स लग रहे होते हैं। सबसे पहले जानते हैं स्ट्रक्चर में waterproofing हमें कहाँ कहाँ करनी चाहिए। सबसे पहले हमारा जो फ्लोर पीसीसी होता है, यानी कि हम प्लिंथ बीम के बाद जो हम पीसीसी डालते हैं एक लेयर, उसमें हमें ज़रूर waterproofing करनी चाहिए। सबसे ज़्यादा सीलन घर में वहीं आती है। दूसरी बात, जब हम प्लिंथ बीम डालते हैं, प्लिंथ बीम में भी हमें waterproofing करनी चाहिए। और तीसरी बात, जब हम छत की ढलाई कर रहे होते हैं तो वहाँ भी हमें waterproofing ज़रूर करनी चाहिए। जब कॉलम का स्ट्रक्चर, यानी जहाँ से हम कॉलम को स्टार्ट करते हैं, फुटिंग होती है हमारी, वहाँ भी हमें waterproofing ज़रूर करनी चाहिए। वहाँ से भी सीलन आने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। और घर बनाने के बाद कहाँ कहाँ करनी चाहिए, बाथरूम में, फ्लोरिंग में और वॉल पे एक डेढ़ फीट तक आपको waterproofing ज़रूर करनी चाहिए। टाइल लगाने से पहले किचन में और बालकनी में भी आपको waterproofing ज़रूर करनी चाहिए। इसका मतलब यह हुआ, जहाँ जहाँ पानी का कॉन्टैक्ट ज़्यादा है, जहाँ जहाँ पानी यूज़ ज़्यादा होता है, वहाँ पे हमें हमेशा waterproofing करनी ही चाहिए। अब आप waterproofing दो टाइप से कर सकते हो। फर्स्ट हाइड्रोटॉपिक cement, यानी जो हमारा वाटरप्रूफ cement के बारे में हम जो डिस्कस कर रहे हैं उससे कर सकते हैं। दूसरा है कि आप कोई भी नॉर्मल cement लो और उसमें केमिकल यूज़ करो। केमिकल कौन सा यूज़ कर सकते हैं? सबसे अच्छा केमिकल का जो रिजल्ट है वो है डॉक्टर फिक्सिट का 301, यानी कि आपको ये यूज़ कैसे करना है, एक किलो cement लेनी है और डेढ़ लीटर आपका doctor Fixit 301 chemical लेना है। दोनों को अच्छे से मिक्स करें और दो कोड अप्लाई करें। इसको करने के बाद आपके जो भी एरिया में आप waterproofing कर रहे हो उसका रिजल्ट बहुत शानदार आएगा। एक बात का ध्यान और भी दें, अगर आप पानी वाले एरिया में जहां पानी का यूज़ ज़्यादा होता है, अगर वहां पे टाइल करा रहे हो, चाहे वो फ्लोर के हो चाहे दीवार के हैं, तो उसमें वाइट cement कभी भी फिल ना करें। अगर वाइट cement आपने फिल करी तो कुछ दिन बाद वो उखड़ उखड़ के निकलने लगती है या फिर वो येलो पड़ जाती है। जब भी आप ऐसी जगह पे आप टाइलिंग करा रहे हो जहां पानी का संपर्क ज़्यादा है, तो वहां पे हमें टाइल्स के बीच में इपॉक्सी ही यूज़ करनी चाहिए, वही बेस्ट है इसके लिए। दोस्तों, वीडियो में जानकारी कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर ओपन कर लें ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।